Hello students, welcome to my channel study with hello suman. तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं Exercise 2A का क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर फोर तक को पूरा डिटेल डिस्कस किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज हम लोग सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव में एक ही क्वेश्चन है और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। आप लोग खाली ध्यान से इसको देखिए, ठीक है, और इस क्वेश्चन को सीख के जाइए। देखिए, माइनस वन बाई थ्री का पावर क्या है, minus three, minus one by two का पावर कितना है, माइनस का थ्री। ठीक है, ब्रैकेट यहाँ पे क्या है, क्लोज है, divided by one by four का पावर माइनस थ्री। तो मैंने आपको सबसे पहले एक चीज़ बताया था, अगर ए बाई बी का पावर क्या रहे, माइनस सी रहे, तो इस पावर को प्लस में लाने के लिए हम लोग इसको आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, यानी कि बी बाई ए का पावर क्या हो जाता है, सी हो जाता है। तो देखिए, जो जो चीज़ का यहाँ पे ज़रूरत पड़ रहा था उसका मैं आपको साइड में एक प्रॉपर्टी के तौर पे आपको मैं लिखवाता चलूँगा, आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने फर्स्ट वीडियो से लेके फोर वीडियो तक ये सारा चीज़ को मैंने आपको बता दिया है। हो सकता है कि आप खाली क्वेश्चन नंबर फाइव को देखने के लिए मेरे चैनल पे आए हैं, तो जिससे मैं ये लिखने का मतलब ये होता है कि मैं आपको पूरा डिटेल समझा समझा पाऊँ, ठीक है। तो चलिए, वन बाई थ्री का पावर कितना है, minus three, minus one by two का पावर कितना है, माइनस थ्री, ये ब्रैकेट क्लोज है, divided by one by four का पावर कितना है, माइनस का थ्री। ये तो आपका क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग करेंगे, जब इसको चेंज करेंगे तो ये थ्री बाई वन का पावर कितना हो जाएगा, थ्री माइनस ये हो जाएगा आपका टू बाई वन का पावर कितना हो जाएगा, थ्री, है ना, divided by one by four का पावर माइनस थ्री, यानी कि फोर बाई वन का पावर क्या आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा। इतना समझ में आ रहा है। अब क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे नीचे देखिए वन का तो कोई वैल्यू नहीं होता है, वन आप लिखिए या ना लिखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी कि थ्री का पावर थ्री माइनस टू का पावर थ्री, ये ब्रैकेट हो गया आपका क्लोज, डिवाइडेड बाई फोर का पावर कितना आ गया आपका, थ्री आ गया। तो थ्री का पावर थ्री यानी कि कितना हो रहा है आपका, ट्वेंटी सेवन, थ्री को आप तीन बार लिखिएगा, और टू का पावर थ्री मतलब कितना आ गया आपका, एट, डिवाइडेड बाई फोर का पावर थ्री यानी कि कितना आ रहा है आपका, सिक्सटी फोर। कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब ट्वेंटी सेवन में से जब आप एट को माइनस कीजिएगा तो आपका कितना आ रहा है, नाइनटीन डिवाइडेड बाय आपका सिक्सटी फोर आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब आप इसको कैसे लिखेंगे, नाइनटीन बाई कितना, डिवाइड मतलब बटा, ये आ गया आपका सिक्सटी फोर, ये आ गया आपका आंसर फाइनल, यानी कि नाइनटीन बाई सिक्सटी फोर। कोई दिक्कत यहाँ तक समझ में आ रहा ना आप लोगों को। चलिए, so students please note down this question. So students I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वाकई अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।